नमस्कार, एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम बात कर रहे हैं एक विशेष गोचर की, जहां पर Rahu और Ketu अपनी अपनी राशियां परिवर्तित करेंगे। गोचर में बड़ा परिवर्तन होगा, 18 महीने का ये बहुत बड़ा परिवर्तन है। तो ये परिवर्तन आपके लिए किस प्रकार से रह सकता है, Rahu और Ketu दोनों ही इस गोचर में किस प्रकार से आपको करोड़पति बनने तक का सफर तय करवा सकते हैं, Rahu और Ketu कितना आपको सक्सेसफुल बना सकते हैं इस गोचर में, 18 महीने का ये बेहद खास समय है। तो अगर आपका तुला लगन या फिर तुला राशि भी है तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं। साथ ही आप पहली बार अगर चैनल पर विजिट किए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर लेना। देखिए, Rahu और Ketu का गोचर जो हो रहा है, इस बार Rahu मीन राशि में गोचर कर रहे हैं और Ketu कन्या राशि में। तो इनकी जो स्थिति बनेगी आपके चार्ट में, Rahu छठे घर में रहेंगे और Ketu बारहवें घर में रहेंगे। अब मेन ये है कि यहाँ पे जो Jupiter की राशि है, मीन राशि Jupiter की राशि है और जो कन्या राशि है वो बुध की राशि है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि आपको यहाँ पे काफ़ी सारी अलग चीज़ें देखने को मिलेंगी इस बार इस गोचर में। क्योंकि एक तो जो डिस्पोजिटर है Rahu का वो Jupiter है और Jupiter का गोचर काफ़ी मायने रखता है। आपके चार्ट में Jupiter की प्लेसमेंट कैसी है, आपके आपके चार्ट में शनि की प्लेसमेंट कैसी है, ये बहुत ज़्यादा मायने रखता है और Rahu की प्लेसमेंट तो मायने रखती ही रखती है। तो आपको इसके एग्जैक्टली जो रिजल्ट्स हैं उनको देखने के लिए शनि और Jupiter दोनों की ही जो प्लेसमेंट है उसको भी देखना पड़ेगा और Rahu की प्लेसमेंट को भी देखना पड़ेगा। क्या आपको Rahu की महादशा या अंतर्दशा चल रही है, क्या आपको Ketu की महादशा या अंतर्दशा चल रही है, ये सब भी चेक करना पड़ेगा। अब यहाँ पे अगर हम बात करें तो आपके Rahu का जो गोचर हो रहा है छठे घर में हो रहा है और छठे घर का जो लॉर्ड है वो है Jupiter. Jupiter का गोचर देखिए मेष राशि में रहेगा। Jupiter अगले साल लगभग मई तक मेष राशि में ही है और इस साल वो लगभग एंड तक वक्री भी हो रहे हैं। कुल मिला के 118-119 दिन के आसपास का उनका वक्री काल है इस साल। तो ये काफ़ी एक महत्वपूर्ण फेज है आप लोगों के लिए, तुला लगन और तुला राशि वाले लोगों के लिए। तो यहाँ पे देखिए Rahu का जो छठे घर में गोचर हो रहा है, छठे घर का गोचर बहुत सारे अच्छे रिजल्ट्स भी लेकर आएगा और बहुत सारे ऐसे रिजल्ट्स भी लेकर आएगा जिनको एक्चुअल में आप नहीं चाहते अपनी लाइफ में। और Jupiter का जो गोचर होगा इस दौरान, जब Rahu छठे घर में गोचर कर रहे हो Ketu बारहवें में, तो इस दौरान Jupiter का गोचर आपके सप्तम और अष्टम भाव में होगा। सप्तम और अष्टम भाव का ये गोचर बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। तो सबसे पहले तो देखिए यहाँ पे जो एक फेज निकल के आ रहा है Rahu का, वो फेज आपका रहेगा Jupiter जब तक मेष राशि में गोचर कर रहे हैं और उसके बाद Jupiter जब वृषभ में चले जाएंगे तब।
तो दोनों के ही रिजल्ट बहुत डिफरेंट रहने वाले हैं। इसके अलावा जो Rahu छठे घर का है, छठे घर का Rahu है तो निश्चित रूप से आप ये समझ लीजिए कि वो इजी नहीं रहने वाले हैं आप लोग। ये जो 18 महीने का समय आ रहा है ये उतना इजी तो बिल्कुल नहीं रहने वाला है। फिर अगर हम बात करें तो ये राशि बारहवें भाव की राशि है, मीन राशि है ये, तो इस भाव में गोचर वैसे भी उतना बेहतर नहीं रहेगा जितना इजी आप इसको समझ रहे हैं। अब हो सकता है आपका Rahu बहुत ही अच्छी जगह प्लेस्ड है आपके चार्ट में, बहुत ही शानदार प्लेसमेंट पे है, फिर भी कुछ परेशानियां तो आपको अवश्य आनी ही आनी है। लेकिन ये Rahu किस प्रकार से आपको करोड़पति बना सकता है, ये Rahu आपके करियर में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला है। सबसे महत्वपूर्ण जो Rahu का रोल रहेगा वो आपके करियर में रहेगा। करियर बनेगा आपका इन 18 महीनों में और करियर के थ्रू ही आपकी पहचान बनेगी, उसके थ्रू ही आपकी लाइफ में प्रोग्रेस आएगी। अब जो Rahu छठे घर में गोचर कर रहे हैं, अक्सर इस प्रकार का Rahu अगर आप बिजनेस वगैरह कर रहे हैं तो आपको लोन वगैरह लेना पड़ सकता है, हेल्थ के बहुत सारे इश्यूज आ सकते हैं जिसकी वजह से आपको बार-बार परेशानी होगी। कार्य क्षेत्र में बदलाव हो सकता है, कार्य स्थल में भी बदलाव हो सकता है। इसके अलावा जॉब में प्रमोशन वगैरह मिलने के चांसेस, नया जॉब मिलने के चांसेस और करियर के लिए बहुत सारे ऐसे अवसर आपको क्रिएट होंगे। इसके अलावा जो जातक विदेश यात्रा करना चाहते हैं, जिनका बिजनेस है और विदेश से जुड़ा हुआ है, उनको ये Rahu विशेष लाभ देंगे। तो आपका जो दायरा है, आपका जो नेटवर्क है, वो इस Rahu के गोचर में और ज़्यादा बढ़ेगा, आपको और ज़्यादा लाभ होगा। लेकिन कभी-कभी ऐसी स्थितियां भी आएंगी जब आप एकदम निराश हो जाएंगे, जब आपको बिजनेस के लिए लोन तक लेना पड़ सकता है, या अगर आप जॉब में हैं तो आपको जॉब में बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। तो एक तो आपको जो अपने कागजात हैं उनको संभाल के रखना पड़ेगा Rahu के इस गोचर में, किसी भी प्रकार के चीटिंग से, फ्रॉड से सावधान रहना पड़ेगा और एग्जैक्टली जो प्रक्रिया है किसी भी काम में उसी को फॉलो करना पड़ेगा। शॉर्टकट का इस्तेमाल अगर आप करने जाएंगे तो दिक्कतें हो सकती हैं। इसके अलावा ऐसे जातक जिनके कोर्ट केस, कोर्ट मुकदमे चल रहे हैं, जो किसी भी प्रकार से जिन्होंने अपराध किया है कोई भी प्रकार का, उनको यहाँ पर राहत मिलने वाली है। लेकिन Rahu के लिए हम ये मान सकते हैं कि Rahu जिस भाव में गोचर करते हैं उस भाव की चीज़ों में स्ट्रांगली Rahu आपको इन्वॉल्व करते ही हैं। तो आप ये समझ लीजिए कि स्ट्रगल वाला एक फेज ये 18 महीने का आने ही वाला है। संघर्ष आपको करना ही पड़ेगा, कंपटीशन आपको फेस करना पड़ेगा। साथ ही जो जातक अपने करियर में नई जॉब की तलाश कर रहे हैं उनको बहुत ज़्यादा यहाँ स्ट्रगल करना पड़ेगा, प्रतिस्पर्धा का सामना आप लोगों को करना ही पड़ेगा।
तो ये जो Rahu है, छठे घर का Rahu, कहीं ना कहीं ये आपके ननिहाल पक्ष के घर का Rahu है। तो ननिहाल पक्ष में किसी को बहुत बड़ा हेल्थ का इश्यू आना या किसी की डेथ वगैरह होना, इस प्रकार की स्थितियां भी देखने को मिल सकती हैं, या उन लोगों से आपके संबंध अच्छे ना रहें, ऐसा भी हो सकता है। तो कुछ हद तक यहाँ पर आपके जो रिलेशंस हैं उनको भी Rahu प्रभावित कर रहे हैं। और फिर आपके जो बिजनेस को लेकर अगर देखा जाए तो बिजनेस में भी काफ़ी सारी परेशानियाँ, काफ़ी सारा स्ट्रगल आने के बाद ही बिजनेस आपका ग्रो पाएगा, ये सब देखने को मिल सकता है। अब यहाँ पे एक और समस्या आपको आनी है, वो ये है कि आपका जो जीवन साथी होगा, कहीं ना कहीं आपको ऐसा लगेगा कि जीवन साथी आपको सपोर्ट नहीं कर रहा, जीवन साथी की आपको हेल्प नहीं मिल रही, आप उनमें कोई ना कोई कमी निकालेंगे। जीवन साथी आपके लिए कुछ हद तक एक शत्रु की तरह व्यवहार कर सकता है कुछ समय के लिए। तो ये जो समय रहेगा, ये समय रहेगा जब Jupiter मेष राशि में गोचर करेंगे तब तक। तो Jupiter का मेष राशि में गोचर होना वैसे भी आपके लिए मैरिज का भी चांस बना रहा है। तो जो लोग इस गोचर में मैरिज करने जा रहे हैं और जब Rahu छठे घर में चल रहे हैं तो उनको विशेष सावधानी रखनी है, सामने वाले को अच्छे से परखना है, अंडरस्टैंडिंग चेक करनी है, कितनी अच्छी अंडरस्टैंडिंग है आपकी, किस प्रकार से आपके लाइफ के आगे गोल्स रहने वाले हैं, वो सब आपको चेक करने के बाद ही अपने पार्टनर को चुनना चाहिए। साथ ही पार्टनर का बिहेव वगैरह और जो भी आपके साथ आपकी जो रिक्वायरमेंट है उनको आपको देखना पड़ेगा। अब Rahu का जो गोचर है वो इसलिए भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि यह आपके छठे भाव में हो रहा है। छठे भाव का Rahu वैसे हम बोलते हैं होता बहुत ही अच्छा है, लेकिन ऐसा Rahu इजी नहीं होता है। ऐसे Rahu में लाइफ बिताना इजी नहीं होता। अगर आपने कोई बिजनेस चालू कर रखा है और अगर आप इंडिविजुअली किसी बिजनेस को कर रहे हैं तो बहुत ही अच्छी बात है। अगर लेकिन आपने पार्टनरशिप कर रखी है, पार्टनरशिप में आपको बहुत बड़ा धोखे का सामना करना पड़ सकता है, पार्टनरशिप में आपको कुछ लीगल इश्यूज का सामना करना पड़ सकता है, या आपको ऐसी दिक्कतें आ सकती हैं कि आपका जो बिजनेस है उसके लिए आपको लोन तक लेना पड़े। हालांकि लोन लेने के बाद भी आपका बिजनेस तो ग्रो हो जाएगा कुछ हद तक, लेकिन आपके ऊपर जो परेशानियों का जो बर्डन आने वाला है, जो चिंता आपको रहने वाली, वो आपको इन 18 महीनों में परेशान जरूर करेगी। अब यहाँ पे जो Jupiter का गोचर हो रहा है, Jupiter सेवन्थ हाउस में गोचर करेंगे, तो Jupiter आपके चार्ट में तीसरे घर के और आपके इस छठे घर के स्वामी होकर वो गोचर करेंगे सेवन्थ हाउस में। तो जैसे कि मैंने बोला मैरिज के तो चांसेस बन ही रहे हैं। इसके अलावा आपको कुछ हद तक मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम्स आएंगे निश्चित रूप से। उसके बाद Jupiter अगले फेज में यानी कि अगले साल वो मई में बदलेंगे। मई में जब वो जाएंगे तो आपके वो अष्टम भाव में चले जाएंगे। अष्टम भाव में जाने से ये जो फेज रहेगा Rahu का वो आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा। इस Rahu के गोचर में आपकी अक्सर विदेश यात्राएं हो सकती हैं। विदेश यात्राओं में आपके खर्चे बहुत ज़्यादा हो सकते हैं। जिनको आध्यात्म की तरफ बढ़ना है उनके लिए Ketu का रोल बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि Ketu 12वें घर में गोचर कर रहे हैं।
लेकिन Ketu भी उस राशि में गोचर कर रहे हैं जहां पे काल पुरुष की कुंडली के हिसाब से वो छठा भाव है। तो आपके बिल्कुल ऑपोजिट एक्सिस बने हुए हैं यहाँ पे, क्योंकि आपका जो एक्चुअल में जो छठा भाव है वहाँ पे आपके आपके वो राशि नहीं आ रही है काल पुरुष की कुंडली के हिसाब से, और जो आपका बारहवां भाव है वहाँ पे जो छठी राशि है वो आ रही है। तो एक ऑपोजिट एक्सिस यहाँ पे हम ये मान सकते हैं कि बना हुआ है। अब ये जो एक्सिस है उसी का रोल सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आपकी लाइफ में, इसीलिए आपके लिए ये 18 महीने बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो अगर आपने कोई बिजनेस किया हुआ है, पॉलिटिक्स में है या किसी भी प्रोफेशन में आप हैं, Rahu आपको प्रोफेशन के थ्रू ही फ़ायदा देगा। और ज़्यादा से ज़्यादा आपके फॉरेन कनेक्शन या ऐसे लोगों से कनेक्शन जो बहुत ज़्यादा आपको सपोर्ट कर सकते हैं, ऐसे लोगों से आपके बनने वाले हैं कनेक्शन। अब यहाँ पे Rahu की हम दृष्टियों की बात कर लेते हैं। Rahu की अगर हम दृष्टियों की बात करें तो सबसे पहले टेंथ हाउस पे इनकी दृष्टि पड़ेगी। टेंथ हाउस पे दृष्टि पड़ने से आपके प्रमोशन वगैरह के चांसेस, कैरियर में आगे ग्रोथ होने के चांसेस आपको मिलेंगे। कुछ हद तक आपको अपने बॉस के खराब व्यवहार का सामना करना पड़ सकता है। Rahu के इस गोचर में करियर को लेकर आपको चिंता थोड़ी ज़्यादा रहेगी। और Jupiter का जो गोचर है वो वृषभ में, वृषभ वाला गोचर आपको धन संबंधी मामलों में ज़्यादा बेहतर, ज़्यादा अच्छा रहने वाला है। तो कुछ हद तक आपके लिए करियर में एक अच्छी ग्रोथ यहाँ से आ सकती है। इसके बाद Rahu बारहवें घर को देख रहे हैं। बारहवें घर को देखने से जैसे कि मैंने बोला, हॉस्पिटल यात्रा करनी पड़े आपको, आपको विदेश यात्रा करनी पड़े, कोर्ट केस है तो आपको जेल तक भी जाना पड़ सकता है अगर आपका चार्ट बहुत ज़्यादा ख़राब है तो। अब Rahu उसके बाद देखेंगे सेकंड हाउस को, सबसे इंपॉर्टेंट जो सेकंड हाउस है आपका, वहाँ पे इनकी दृष्टि रहेगी। तो उसके बाद क्योंकि Jupiter का एस्पेक्ट भी आपके सेकंड हाउस पे आ रहा है गोचर में, उस वजह से आपके लिए जो Jupiter वृषभ में जो गोचर करेंगे वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। धन संबंधी मामलों में उस गोचर में आपको विशेष लाभ मिलेगा Jupiter के उस गोचर से। तो Rahu की भी दृष्टि पड़ रही है तो फाइनेंशियल कंडीशन में भी बहुत बड़े बड़े उतार चढ़ाव आपको इन 18 महीनों में देखने को मिलेंगे। अब जो Rahu है, यहाँ से Rahu का जो रोल है काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो आप ये समझ लीजिए, अगर अभी तक आपकी लाइफ में वो तेज़ी नहीं आई थी, आप फास्ट नहीं थे काम करने में, फास्ट होना पड़ेगा। कार्यस्थल से जुड़ी हुई कुछ समस्याएं आ सकती हैं, हालांकि आप उन समस्याओं से बहुत जल्दी निकल भी जाएंगे। आपके जो कलीग्स हैं उनके साथ कुछ आपके इश्यूज रह सकते हैं, कुछ इश्यूज आपके अपने बॉस के साथ भी रह सकते हैं, लेकिन इन सब का सामना करते हुए आप आगे बढ़ जाएंगे और आप अपने करियर को बहुत आगे लेकर जाएंगे। अब यहाँ पे मेन रोल है आपके Ketu का भी है। Ketu जो कि बारहवें घर में गोचर कर रहे हैं, अगर आपको Ketu की महादशा या अंतर्दशा चल रही है तो आपके लिए Ketu का गोचर इंपॉर्टेंट है। आपका Ketu आपके बारहवें भाव में, तो स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं आने का चांसेस रहेगा। कुछ हद तक आपके खर्चे बहुत ज़्यादा बढ़ने के चांसेस रहेंगे। कुछ लीगल इश्यूज की वजह से भी आपके खर्चे बढ़ने के चांसेस हैं और कुछ ऐसे मैटर्स भी रहेंगे जहां पर आपके निर्णय गलत हो जाएंगे। अगर आपका चंद्रमा पीड़ित स्थिति में है, चंद्रमा आपका अगर इस एक्सिस में आ रहा है, Rahu Ketu के एक्सिस में, या ऑलरेडी चंद्रमा Rahu से दृष्ट है, तो आपको इश्यूज आने ही वाले हैं। तो मानसिक रूप से एक अस्थिरता की स्थिति बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगी, डिप्रेशन वगैरह, तनाव वगैरह, इन सब की स्थितियां आपको देखने को मिलेंगी। साथ ही साथ आपका जो मन है वो काफ़ी ज़्यादा घबराहट से भरा हुआ होगा। तो इन सब इश्यूज़ का सामना आपको करना पड़ेगा। अब ये Rahu एक ही तरीके से आपको करोड़पति बना सकता है और वो है आपके प्रोफेशन के थ्रू, आपके जो बिजनेस है उसके थ्रू। लेकिन यहाँ पे आपको मैरिड लाइफ में भी काफ़ी सारी समस्याओं का सामना करना पड़ेगा। तो जो Jupiter के गोचर का फर्स्ट फेज है उसमें तो आपको मैरिड लाइफ से संबंधित समस्याएं ज़्यादा आएंगी, वो मैरिड लाइफ के लिए उतना अच्छा नहीं है। लेकिन आज जो आगे वाला फेज होगा जहाँ पे Jupiter वृषभ में गोचर करेंगे, उस फेज में आपकी फाइनेंशियल कंडीशन बहुत ज़्यादा इंप्रूव होने के चांसेस बनने वाले हैं। तो कुछ इस प्रकार का गोचर रहेगा ये तुला राशि और तुला लगन वालों के लिए। फिलहाल इस वीडियो को देखने के लिए आप लोगों को धन्यवाद।